आदेश आदेश, माँ काली को आदेश, भैरव बाबा को आदेश, सुकर्णी दुखर्णी माँ बूढ़ भवानी को आदेश। आज कवच के विषय में थोड़ी चर्चा करेंगे कि कवच क्या होता है, इसका प्रयोग किस प्रकार से किया जाता है। ये साधक के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप एक साधक हैं तो आप इसकी महत्वपूर्णता को अच्छे से जान सकते हैं। जिस प्रकार युद्ध में एक सैनिक के शरीर पर एक कवच धारण किए हुए होता है ताकि शत्रुओं द्वारा किए गए प्रहार, तलवार, तीर, भाले के प्रहार से वो बच सके, ठीक उसी प्रकार तंत्र जगत में, क्रियाओं में, अघोरी क्रियाओं में, ब्लैक मैजिक्स में यदि आप हैं और आप कार्य करते हैं तो आपको ये ज्ञान होना चाहिए कि किस साधना, किस शक्तियों की साधना के लिए आपको किस प्रकार के कवच की आवश्यकता होती है। कवच को साधक या तो गले में या अपने हाथों में या कड़े तावीज़ के रूप में धारण करता है। कड़ों के रूप में आपने देखा होगा कि बावन वीर कड़े के बारे में आपको हमने जानकारी दी है पहले भी, तो शक्तियों को उसमें बैठाया भी जाता है। इसके अलावा जो साधारण कड़ों का प्रयोग किया जाता है, जिसे आप कवच के रूप में भी मंत्र द्वारा सिद्ध करके धारण कर सकते हैं। भोजपत्र द्वारा मंत्रों को उस पर, भोजपत्र पर अनार की कलम से, अष्टगंध से या अलग-अलग द्रव्यों के अनुसार आपकी आवश्यकता अनुसार कवच का निर्माण किया जाता है और ये कवच आपको धारण कराया जाता है। और ये कवच आप किसी सिद्ध साधक से ले सकते हैं जो कि आपकी समस्या के अनुसार आपको वो कवच धारण करवाया, करवाते हैं। सर्वप्रथम हम इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध करते हैं कि URJAA Center of Tantra Mantra And Aghor Vidhya को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। अधिक से अधिक साधकों तक, अधिक से अधिक मनुष्यों तक इस वीडियो को पहुंचाएं। आपका एक शेयर और एक लाइक किसी का जीवन परिवर्तित कर सकता है। तो आगे बढ़ते हैं। महाकाली कवच, सुरक्षा कवच जो है वो आपको तंत्र मंत्र यंत्र की सिद्धियों में काम करने, सिद्धि दिलाने हेतु आवश्यक होता है और सभी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाओं से आपकी रक्षा करता है।
माँ बगलामुखी कवच आपके शत्रुओं का नाश कर देता है पूरी तरह से। और यदि आप कोर्ट कचहरी के मामलों में फंसे हुए हैं तो आपको मुकदमे में विजय दिलवाता है, आपके शत्रु की बुद्धि भ्रष्ट कर देता है और आपके समस्त संकटों को हर लेता है। इसी प्रकार यदि हम अगले कवच की बात करें तो भद्रकाली कवच, माँ भद्रकाली कवच सिद्धि यदि आप धारण करते हैं तो ये आपके शत्रु का पूर्णतः बुद्धि स्तंभन कर देता है। जो शत्रु आपसे पहले सीधे मुंह बात नहीं करते थे वो आपसे प्रेम से बात करने लगेंगे और आदर करने लगेंगे। यहाँ तक कि भद्रकाली कवच से आप शत्रु का मारण तक कर सकते हैं। जी हाँ, इससे शत्रु का मारण तक संभव हो जाता है। भैरव कवच उन साधकों के लिए कारगर है जो शमशानी सिद्धि करना चाहते हैं, भूत प्रेत को बांधने के लिए और भूत प्रेत से छुटकारा दिलाने या दिलवाने के लिए भी इस भैरव कवच का प्रयोग किया जाता है। एक विशेष जानकारी आपको देना चाहती हूँ। यदि आप एक साधक हैं और बहुत समय से साधनाएं कर रहे हैं, परंतु आपको साधनाओं में किसी प्रकार का अनुभव या प्रत्यक्षीकरण नहीं हो रहा है, तो आप हमारे केंद्र से अभी संपर्क करें। और यदि आप हमारे सानिध्य में, जो कि माह में हम मात्र दो साधकों को ये मौका देते हैं, तो आप आके हमारे सानिध्य में साधनाएं सीख सकते हैं, साधनाएं कर सकते हैं और आगे अपना भरण पोषण कर सकते हैं। तो आगे यदि हम चलें तो भद्रकाली प्रत्यंगिरा कवच भी आप तंत्र जगत में माया जाल को समाप्त करने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। और यदि आपके ऊपर आप साधक हैं और यदि आपके कोई शत्रु हैं, और साधक ही नहीं मनुष्य साधारण के लिए भी यदि आपके ऊपर कुछ मैली विद्याएं करवा दी गई है, शमशानी क्रियाएं करवा दी गई हैं, भूत पिशाचों को आपके पीछे लगा दिया गया है, तो पलटवार के लिए भी आप शमशानी का प्रयोग कर सकते हैं इस कवच का। अगले कवच की यदि हम बात करें तो भगवती माँ तारा कवच।
इस कवच का प्रयोग, इस यंत्र का प्रयोग तांत्रिक बंधन को काटने के लिए प्रयोग में किया जाता है। और जब एक साधक इस प्रकार की साधनाएं करते हैं तो कई बार लोग उनसे ही नहीं अपितु उनके परिवारों पर भी कुदृष्टि रखते हैं और वो एक साधक को कष्ट ना पहुंचाते हुए उसकी पत्नी बच्चों पर नज़र रखते हैं, उस परिवार पे नज़र रखते हैं और उनके ऊपर मैली विद्याएं किसी अघोरी या तांत्रिक से करवा देते हैं। तो माँ भगवती तारा का यह कवच यदि आप धारण करते हैं तो इससे आपकी रक्षा होगी और आपके परिवार वाले भी इस कवच को यदि धारण कर लेते हैं तो उन पर किसी भी प्रकार की कोई क्रियाएं नहीं की जा सकती। और यदि कोई क्रियाएं कर भी दी गई है उनके ऊपर तो माँ तारा का कवच उस तंत्र बंधन को काटने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। अब आगे बढ़ते हैं मातंगिनी यंत्र कवच। मातंगिनी यंत्र कवच एक प्रकार से आपको मान, सम्मान, ज्ञान, संगीत, नृत्य, पढ़ाई इस प्रकार के क्षेत्रों में, कल्चरल स्कर्ट्स क्षेत्र में काम आता है। यदि आप नृत्य में रुचि रखते हैं, यदि आप लीडर बनना चाहते हैं, लीडरशिप आपकी क्वालिटी है, लीडरशिप में आपको इंटरेस्ट है और आप कुछ बड़े लेवल की डिग्री हासिल करना चाहते हैं या बड़े लेवल पर आप कुछ अच्छा करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि लोग आपका मान सम्मान करें, आपको देखें, तो आप मातंगिनी यंत्र कवच का प्रयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं शत्रुओं के नाश और शत्रुओं की बुद्धि भ्रष्ट कर देने वाले। यदि आप अपने शत्रुओं से त्रस्त हो चुके हैं, बुरी तरह चारों ओर से शत्रुओं ने आपको घेर लिया है, तो आप पंचमुखी हनुमान कवच का प्रयोग कर सकते हैं। ये आपके शत्रुओं को स्तंभित तो करता ही है, अपितु तो उनकी बुद्धि परिवर्तित कर देता है, उनका आपने के लिए, आपके लिए सोचने का तरीका बदल देता है। साथ ही साथ पंचमुखी हनुमान कवच आपके संकट काटता है और आपकी बुरी अला बलाओं को दूर रखता है। अगले कवच की बात करने से पहले आपसे एक बार और अनुरोध है, यदि आपने URJAA Center of Tantra Mantra और Aghor Vidhya को अभी तक लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। आपका एक लाइक एक शेयर किसी का जीवन परिवर्तित कर सकता है, किसी को संकटों में से निकाल सकता है।
और आप जानते हैं कि ये बिल्कुल मुफ्त है, इसके लिए आपको कुछ भी खर्चा देने की आवश्यकता नहीं है। तो अगले कवच की ओर हम बढ़ते हैं, महामृत्युंजय कवच, अर्थात मृत्यु पर विजय दिलाने वाला। तो इस महामृत्युंजय कवच, यदि आपकी कुंडली में काल सर्प दोष है, अकाल मृत्यु दोष है, मांगलिक दोष है, तो यह कवच आपको अकाल मृत्यु से बचाता है, आकस्मिक घटनाओं से बचाता है, एक्सीडेंट से बचाता है और आपके रोग और अकाल कष्टों से आपकी सुरक्षा पूर्णतः करता है। अगले शरीर सुरक्षा कवच की यदि हम बात करें तो यह है वीर हनुमान कवच, जो कि आपके सभी प्रकार से आपकी रक्षा करेगा। सभी प्रकार अर्थात पंच तत्वों से, जल, वायु, अग्नि, इस प्रकार। और यदि आप किसी नकारात्मक ऊर्जा से ग्रसित हैं, भूत प्रेत, तो वीर हनुमान कवच आपकी भूत प्रेतों से, नकारात्मक शक्तियों से रक्षा करेगा, आपके संकटों को काटेगा। और अंत में जिस कवच की बात हम कर रहे हैं, यह है महाविद्या प्रचंड चंडिका छिन्नमस्ता कवच। जैसा कि आप जानते हैं, माँ छिन्नमस्ता दस महाविद्याओं में से एक है। तो इस कवच का निर्माण और इसकी साधना एक उच्च कोटि का साधक ही करे तो अच्छा है। अब ये कवच किस प्रकार के काम करता है? यह कवच आपको शत्रुओं से निपटारा दिलाता है और इस कवच के साधना सिद्धि के पश्चात ही एक साधक एक के बाद एक, एक के बाद एक शक्तियों का प्रत्यक्षीकरण कर सकता है, उनकी साधनाएं कर सकता है। इस कवच का निर्माण आप सोने, चांदी, तांबे या अष्ट धातु में करा सकते हैं और इसे सिद्ध कर कर आप अपने स्थान पर स्थापित करके, मंदिर में स्थापित करके इसका लाभ ले सकते हैं। आज की वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, पर यदि आप एक साधक हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज्ञानवर्धक साबित हो सकती है। और आज की वीडियो में इतना। यदि आपके किसी भी प्रकार के प्रश्न हैं तो हमें कमेंट करिए, और आप चाहते हैं कि हम और किन्हीं वीडियो पर और नए नए टॉपिक्स पर वीडियोस बनाएं तो आप कमेंट करिए, कॉल करिए। आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ आप सभी का जीवन, हमारे ऊर्जा केंद्र के परिवार के जुड़े हुए लोग, यूट्यूब का परिवार, सभी का जीवन सुखी हो, आनंदमय हो, यही हमारी आशा है। आदेश आदेश।